नमस्कार में दिक्टर में और आप देख रहे हैं जर्णिलिस यूपी लाइजनी दिश्दिलिया के तमाम भड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को तुरण सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अपनी अमूल रहे ज़रूर है आई आपको दिखाते हैं इस प्रशासन को ठहराया जिम्मेदार उत्तर प्रदेश बहरायच की घटना पर समाजवादी पार्टी के अधर अकलीशादों का बयान सामने आए मीडिया से बात्चेत में उन्होंने उत्तर प्रदेश की योगी गौर्मेंट को इस घटना के लिए जिम्मेदार ठहराती तोड़ खोड़ बुलोड़ चला के पुलिस विर्सासन से अन्याय कराने का तो अब जाते जाते क्या नया काम करना चाहते हैं अब तो जाने का समय है अब उतना समय सरकार के पास नहीं है जितने समय सरकार ये लोग चला चुके हैं सरकार में जितने दिन मुख्षंटी रहे हैं उससे बहुत कम दिन बचे हैं अब जाने को तो जाते समय कौन याद करता है यह पहराईच का परसासन का फेलियर और साशन का फेलियर है जो लोग जीरो टॉल्रेंस की बात करते थे जो लोग कहते थे और इस बात को कभी नहीं बूलते थे कि हर आयोजन को वो बड़े शांती बूर ढंग से कराते हैं तो आगरकार जहां इतना बड़ा आयोजन हो रहा था उसमें पुलिस उरक्षा क्यों नहीं थी और क्या प्रसासन को जानकारी नहीं थी किस तरह का वहां क्या क्या हो रहा है पूरी जिम्मेदारी प्रसासन की अब प्रसासन और साशन मिलकर के अन्याए कर रहा है अन्याए समाजबादी लोग जड़ सरकार में आएंगे उनके रोजगार का सम्मान उनको सम्मान देने का काम हम लोग करेंगे ना तक मिल्की पूर का चुनाओ उनके अपने सर्वे में वो हार रहे थे पीजेपी और उनके साथियों का जो इंटर्नल सर्वे होता है उसमें वो हार रहे थे इसलिए उन्होंने कहले बियेलो बदले जिसमें की पिषडे पीडिये परिवार के सब बियेलो हटा दिये गए पीडिये परिवार के अधिकारी हटा दिये गए उसके बाद फिर उन्होंने इंटर्नल सर्वे कराया मुख्यमंती जी कई बार गए प्रसासन के लोगों को बुला करके राय मश्रा किया इंटेलिजन्स से रिपोर्ट ली जब उन्हें ये पदा लग गया कि वो चुनाव हार रहे हैं इतने खिल खिलने के बाद भी एलो हटाने के बाद अधिकारी एक भी नहीं छोड़ा पीड़े परिवार खा मैं अपने साथियों से गोंगा जो मैं कैमरे गिरना हूँ एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, आट, नौ, दस, ग्यरह बरते, पर चौत, पर दस, ग्यरह बरते, बीस कैमरे से जादा हैं और मुझे पूरा भरुस्टा है कि आपको भी पता होगा कि सब ये लो हटा दिये अभी रुखिये, सब अधिकारी हटा दिये और उसके बाद, कई बार मुझे जी गए, तो उसके बाद, उन्हें इंटर्नल सर्वे में वो हार रहे थे, हार चुके थे इसलिए उन्होंने चुनाव टाला, अब उनकी बदनामी हो गई, जो जंग में नहीं आ पा रहे, वो जंग से बहार पहले ही हो गई तो अब अपनी बदनामी बचाने के लिए, कोड का चक्कर लगा रहे हैं, और Election Commission का चक्कर लगा रहे हैं, जिससे की चुनाव वहा हो जाए, अगर दो दिन के अंदर ये लोग नहीं कर पाए, तो चुनाव नहीं होगा हमारी भी अपील है कम से कम दो दिन के अंदर कोड से वो रिट वापिस ले ले